CoinDCX Exchange पर आप कुछ लिमिटेड कॉइन्स को एंड कुछ कंडीशन के साथ में आप यहाँ पर कॉइन्स को डिपॉजिट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर पॉपुलर अगर कॉइन्स की बात करें तो आप यहाँ पे बिटकॉइन को डिपॉजिट कर सकते हैं, इसके अलावा यूएसडीटी को डिपॉजिट कर सकते हैं, मैटिक को डिपॉजिट कर सकते हैं, आप सभी का प्यारा मीम कॉइन शिबा इनू को आप डिपॉजिट कर सकते हैं, ट्रॉन, इथेरियम, इसके अलावा भी कुछ अदर आपको जो कॉइन्स है वो मिल जाते हैं। लेकिन डिपॉजिट करते समय किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, अदरवाइज आपके जो कॉइन्स है वो डिपॉजिट नहीं होंगे। और अगर आपको ये ऑप्शन ही नहीं आता है डिपॉजिट करने का या विड्रॉल करने का, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ट्रॉन पे क्लिक किया, सो मैं ट्रॉन को यहाँ पे डिपॉजिट पे क्लिक करूंगा, सो यहाँ पर मुझे एड्रेस दिखाई देगा और अगर मैं विड्रॉल पे क्लिक करूंगा सो मैं इस कॉइन को किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे भी विड्रॉल कर सकता हूँ। सो आपको पहले अप्लाई करना होगा crypto deposit and withdrawal feature को लेने के लिए। सो आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, मैंने पहले ही वीडियो बना दिया है, आप सभी को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सेकेंड स्टेप आपको फॉलो करना है, आपके मोबाइल फोन में आपको CoinDCX ऐप इंस्टॉल कर लेना है। अगर पहले से इंस्टॉल है तो मेक श्योर करिए कि लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट हो, क्योंकि बहुत सारे नए जो फीचर्स है वो सिर्फ आपको जो लेटेस्ट वर्जन है उसी पे मिलेंगे। जब आप अपडेट कर लेते हो सो आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। आपको आपका जो भी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है, पासवर्ड है, सिक्योरिटी है, उसको आप फॉलो करेंगे एंड CoinDCX ऐप पर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। नीचे आपको काफी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, लास्ट में पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिखाई देगा, आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपने जितने भी पैसे इन्वेस्ट किए होंगे वो पैसे आपको दिखाई देंगे। उसके बाद में नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करके आएंगे तो आपके वॉलेट में जितने भी कॉइन्स होंगे एंड जितना भी आपने पैसा उनमें इन्वेस्ट कर रखा होगा उनकी कुछ बेसिक डिटेल आपको दिखाई देंगी। अब फिलहाल आपके पास दो ऑप्शन है कॉइन्स को डिपॉजिट करने की। पहला ऑप्शन है कि आपके पास उस कॉइन की होल्डिंग है, सो अगर आप सेम कॉइन को डिपॉजिट करना चाहते हैं सो उसी के ऊपर आप क्लिक करेंगे। सो फॉर एग्जांपल मेरे पास ट्रॉन है, फॉर एग्जांपल मैं ट्रॉन डिपॉजिट करना चाहता हूँ, ट्रॉन के ऊपर क्लिक करूंगा। आपको नीचे यहाँ पर डिपॉजिट एंड विड्रॉ का ऑप्शन मिलेगा, आप डिपॉजिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में कुछ बेसिक डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देती है, जैसे दो कंफर्मेशन होते ही आपका जो डिपॉजिट है सिंपली वो सक्सेसफुल हो जाएगा, यानी कि आपको रिफ्लेक्ट होगा यहाँ पे। इसके अलावा अगर आप अपनी डिपॉजिट हिस्ट्री देखना चाहते हैं ना, सो आप कॉइन के ऊपर क्लिक करेंगे ना, सो वहां पे आपको हिस्ट्री दिख जाएगी। थर्ड पॉइंट है कि आप इस एड्रेस पे किसी अदर कॉइन को डिपॉजिट ना करें, यानी कि ये ट्रॉन का एड्रेस है तो ऐसा नहीं कि इथेरियम भेज दे। सो यस मैं समझ गया हूँ, यस I understand पे मैं क्लिक करूंगा। मान लीजिए आपके पास इस कॉइन की होल्डिंग नहीं है, आपको ऊपर व्हाट्सएप का लोगो मिलेगा, जस्ट आपको उसके बाजू में एक और लोगो मिलेगा, आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद में CoinDCX Exchange जिन जिन कॉइन को सपोर्ट करता है जिनको आप डिपॉजिट कर सकते हैं यहाँ पर, उन कॉइन की लिस्ट आपको देखने के लिए मिल जाती है। आप जिस भी कॉइन को डिपॉजिट करना चाहते हैं जस्ट आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कि मैं यहाँ पर यूएसडीटी को डिपॉजिट करना चाहता हूँ, यूएसडीटी के ऊपर क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको एक क्यूआर कोड दिखाई देता है। आप जिस भी प्लेटफॉर्म से भेज रहे हो उस प्लेटफॉर्म में आपको क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन मिलता है। सो मुझे मान लीजिए स्कैन नहीं करना, सो मुझे यहाँ पर वॉलेट एड्रेस दिख रहा है, बेसिकली मैं इसको कॉपी कर लूंगा, बट उससे पहले मुझे मेक श्योर करना है कि मेरा नेटवर्क यहाँ पे क्या सेलेक्ट है। तो यहाँ पर जो फिलहाल मेरा नेटवर्क सेलेक्ट है वो है यहाँ पर टी आर सी ट्वेंटी, यानी कि जो ट्रॉन का नेटवर्क है वो सपोर्ट है। सो मेरा जो ये एड्रेस मुझे मिल रहा है ना, ये यूएसडीटी का एड्रेस है, बट जो नेटवर्क है वो टी आर सी ट्वेंटी का है। लेकिन आप जिस भी प्लेटफॉर्म से भेज रहे हैं वहां पे मान लीजिए ये नेटवर्क सपोर्ट करता ही नहीं है, तो जस्ट आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में CoinDCX Exchange जितने भी नेटवर्क सपोर्ट करता होगा इस कॉइन को डिपॉजिट करने के लिए अपने प्लेटफॉर्म पर, वो सभी नेटवर्क आपको दिखाई देंगे। आप अपने अनुसार नेटवर्क का चयन करेंगे। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर ई आर सी ट्वेंटी का चयन कर लेता हूँ, मेरा जो वॉलेट एड्रेस है वो अपडेट हो जाएगा एंड जस्ट मैं यहाँ पर कॉपी पे क्लिक करूंगा, जिस भी प्लेटफॉर्म से भेज रहा हूँ मैं वहां पर आ जाऊंगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर जो एड्रेस लाए हैं फिलहाल यूएसडीटी का वो एड्रेस डाल देंगे। वैसे तो ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेता है कि ये जो आप कॉइन डिपॉजिट कर रहे हो ये कौन से ब्लॉकचेन को सपोर्ट करता है, बट फॉर एग्जाम्पल नहीं करता है, सो आपको नेटवर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप फिलहाल यूएसडीटी का जो एड्रेस है वो लेके आए थे बट E R C twenty network का। सो यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, इथेरियम ब्रैकेट में लिखा होगा ई आर सी ट्वेंटी, जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में हर एक प्लेटफॉर्म की ना अलग अलग कंडीशन होती है एंड ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है। जैसे फिलहाल है कि भाई मैं पचास मिनिमम जो यूएसडीटी है वो विड्रॉल कर सकता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो सेंड वॉलेट है सिंपली वो सेलेक्ट करना है कि आप कौन से वॉलेट के माध्यम से भेजना चाहते हैं। सो आपको कुछ ज्यादा करना नहीं है, यहाँ पर ये बेसिक डिटेल प्रोवाइड करवानी है। विड्रॉ के ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो भी सिक्योरिटी आती है उसको फॉलो करना है, ज्यादा कुछ करना नहीं है। जैसे ही आपका ट्रांजेक्शन वेरीफाई हो जाएगा वैसे ही CoinDCX app पर आपके जो कॉइन्स होंगे वो डिपॉजिट हो जाएंगे। इसी प्रकार से आप अदर किसी भी कॉइन को डिपॉजिट कर सकते हैं जिसको भी करना चाहते हैं। अब यहाँ पे ना दो बातें हैं, उनका थोड़ा आपको ध्यान रखना है। हो सकता है कि आपका जो विड्रॉल है वो जिस भी प्लेटफॉर्म से आप भेज रहे हो ना वो सक्सेसफुल हो जाए, लेकिन CoinDCX app पर वो आपको ना दिखे। दूसरी कंडीशन हो सकता है कि वो दिखे लेकिन आप उसको बेच ना पाए, वो लॉक हो, तो उसको अनलॉक कराने के लिए आपको इनकी टीम से कॉन्टेक्ट करना होगा। वो लॉक क्यों होगा उसको थोड़ा समझिए। हो सकता है कि CoinDCX team आपसे बोले कि भाई आपने जिस भी प्लेटफॉर्म से भेजा है ना वो किसका वॉलेट है जरा ये बताओ। तो हो सकता है कि आपको जिसने भी भेजा है ना आपके वॉलेट पे उसका केवाईसी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करवाना पड़े, क्योंकि जब आप अपना क्रिप्टो एंड डिपॉजिट ऑप्शन को अनेबल करते हैं CoinDCX app पर, सो स्पष्टली आपसे बोला जाता है कि आपको सेंडर एंड रिसीवर का जो केवाईसी है ना वो यहाँ पर प्रोवाइड करवाना होगा। सो आपकी कंडीशन में फंड तो आपके वॉलेट में आ जाता है लेकिन वो लॉक होता है, उसको अनलॉक करवाने के लिए आपको ऊपर यूजर का लोगो मिलेगा, यहाँ क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, जस्ट आप इस पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आना होगा, यहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन मिलेगा। आप CoinDCX की टीम से चैट करेंगे एंड आपको जो डॉक्यूमेंट है वो प्रोवाइड करवाने हैं, जो भी डॉक्यूमेंट वो मांगते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखना चाहते हैं तो आपको यूजर के लोगो पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस का आपको ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में पेंडिंग में आपको वो ट्रांजैक्शन दिखाई देंगे जो कि आपके डिपॉजिट हुए होंगे आपके वॉलेट में, लेकिन हो सकता है कि आपने फिलहाल केवाईसी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड नहीं करवाए, उस कंडीशन में आपके जो डिपॉजिट है वो पेंडिंग में हो या फिर उसके ब्लॉकचेन के कंफर्मेशन अभी बाकी हो, इसलिए वो पेंडिंग में दिखा सकता है। दूसरा आपका कंप्लीट ऑप्शन मिलता है, यानी कि आपके वॉलेट में जितने भी अभी तक कॉइन्स डिपॉजिट हुए होंगे ना, उनकी डिटेल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। इसके अलावा आपको रिजेक्टेड का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि अगर आप विड्रॉ कर रहे हैं, डिपॉजिट कर रहे हैं, किसी भी रीजन से मान लीजिए कि वो फेल्ड हो चुके हैं, सो वो आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। बहुत ही सिंपल से ऑप्शन है।